नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आज की डेट का सबसे ज़्यादा गरमाया विषय NEET एग्जाम 2024, जो एक तरीके से स्कैम की कैटेगरी में आ चुका है। Supreme Court में काफ़ी सारे जो बच्चे हैं, यानी कि उनके जो माँ बाप हैं, वो Supreme Court में जा चुके हैं, ये याचिका दे चुके हैं कि भाई साहब ये जो एग्ज़ाम हुआ है 2024 का NEET का, इसके अंदर घपला हुआ है, ये Paper leak हुआ है, कृपया करके इसकी एक बार जांच करवाइए। क्योंकि ऐसा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि 720 का एग्जाम होता है, उसमें से 720 में से 720 बच्चों के आए हैं, चलो आ भी सकते हैं, लेकिन 67 बच्चों के 720 में से 720 आए हैं, यानी ऐसा समझिए all India rank, all India AIR जिसको हम कहते हैं, ऑल इंडिया रैंक में 67 बच्चे आ गए हैं। भाई साहब ये कैसे हो गया मुमकिन? और इसके अलावा एक 719 और 718 ये भी नंबर आए हैं, ये भी नहीं आ सकते थे मैथमेटिकली। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें जो हैं काफ़ी ज़्यादा एक कंट्रोवर्शियल इशू बन गया है। तो हम जानेंगे कि आखिरकार NEET से जुड़ा विषय क्या है। ये Paper leak को होने वाला एक पटना पुलिस के अंदर, मतलब कि बिहार पुलिस में ये जो मामला दर्ज किया गया था कि Paper leak भी हुआ है, वहां पर जो है NTA, NTA जिसने ये पेपर लिया है, National Test Agency जो है, Testing Agency जो है, इसने जो पेपर लिया है, अब इसका जो जवाब है, क्योंकि इसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इसने भी आंसर दिए थे कि जो जो इनसे पूछे गए कि आपका क्या जवाब है, तो इसके जो जवाब है उसको भी हम देखने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आगे बढ़ने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए 4 जून को सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इसका रिजल्ट जो है वो 4 जून को आया, मतलब NEET एग्जाम यूजी 2024 का जो रिजल्ट है वो 4 जून को घोषित कर दिया जाता है। अब 4 जून आपको पता है कि क्या था, 4 जून को हमारे देश के अंदर इलेक्शन के रिजल्ट आ रहे थे। इलेक्शन के रिजल्ट के टाइम अब ऑब्वियसली देखिए सबसे ज्यादा हाइप किसकी ज्यादा क्रिएट हुई होगी, हाइप जो है सबसे ज्यादा चुनावों की, यानी कि इलेक्शन रिजल्ट, इलेक्शन के जो रिजल्ट आ रहे थे वही सबकी नजर थी, भाई बीजेपी कितना लेगी, इंडिया अलायंस कितने एमपी लेके जाएगी, सबकी उनकी सबकी जो नजर है पूरे भारत की इन इलेक्शन के ऊपर थी। भारत की क्या मैं कहूँ कि पड़ोसी जो देश है उनकी भी नजर यहाँ पर थी। तो उस वक्त समझिए जो 4 जून को रिजल्ट देना एक तरीके से ऐसा समझा जा रहा है कि आपने से छुपके से, क्योंकि मीडिया तो इसको कवरेज तो देने वाली थी नहीं, मीडिया कवरेज किसको दे रही थी, इलेक्शन को दे रही थी। तो ये जो विषय है 4 जून को आप रिजल्ट दे रहे हो, यहाँ पर ज्यादा बवाल तो मचेगा नहीं, अगर आपने कोई घपला किया होगा तो वो दबा रह जाएगा। तो इस विषय जैसे यहाँ पर लोग बोल रहे हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि सोचो कि सर आप ऐसा बोल रहे हो, नहीं, लोगों की जो बातें आ रही हैं ऑब्वियसली यार एक तरीके से आप देखें ना 4 जून को, अब 4 जून क्यों है, इन्होंने बोला था 14 जून को, यानी कि 10 दिन बाद रिजल्ट आना था, ये 10 दिन पहले रिजल्ट क्यों दे रहे हैं? तो ये जो चीजें जुड़ रही हैं कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी की तरफ तो इशारा कर ही रही है ना। तो अब 4 जून को जब अधिकांश जो पूरे भारत की जो नजर कहां पर थी, लोकसभा चुनाव पर, उनके नतीजों के जो NTA है यानी कि National Testing Agency जो है वो अपना जो रिजल्ट है यूजी का, यानी कि NEET-UG 2024 का, वो रिजल्ट दे देती है। जो कि एक तरीके से NEET क्या करता है, National Eligibility-cum-Entrance Test होता है, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम करवाते हैं एडमिशन के लिए, मेडिकल, डेंटल, आयुष जो कोर्स होते हैं उनके गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन के लिए ये एक एग्जाम करवाते हैं। क्लियर हुआ? अब आपको पता चल गया कि NEET किसके लिए, NEET जो एक डॉक्टर बनते हैं भाई साहब उनके लिए, एमबीबीएस जो डॉक्टर होते हैं वो उनके लिए हो गया ये। अब यहाँ पर जो है एक तरीके से ओके 2024 में जो टोटल रजिस्ट्रेशन है, एक बार इसके ऊपर भी आप देख लीजिए, 24 लाख के तकरीबन जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुई थी। 2023 में वो 20 लाख या 21 लाख के तकरीबन रही थी। तो इस वक्त आप देखेंगे ना 2024 में सबसे ज्यादा जो है यहाँ पर बच्चे जो पेपर देने पहुंचे थे। अब परिणामों में जो असाधारण रूप से बड़ी संख्या में उम्मीदवारों के लिए एक तत्काल ध्यान आकर्षित किया, जिसमें जो सबसे बड़ा एक मुद्दा सामने निकल कर आया 720 में से 720 लेना। अब 720 में से 720, अच्छा मैं वो लेके तो आया था यार, आगे देखेंगे। अच्छा, एक तो 720 में से 720 लेके आना, 67 बच्चों के 720 में से 720 नंबर आए हैं। दूसरा यहाँ पर दूसरा विषय रहा 718 और 719 अंक मिले, तो एक तो था 720 में से 720 नंबर आ गए, दूसरा क्या रहा, अरे 718 और 719 नंबर आ गए, तो ये आ नहीं सकते क्या, 718 नहीं आ सकते, 719 नहीं आ सकते, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। दूसरी एक दूसरी बात ये होगी, तीसरी भी एक तो है कि 4 जून को रिजल्ट क्यों दिया, हायर कट ऑफ क्यों गई, इनको भी हम देखने वाले हैं। परिणामों के खिलाफ जो है दो उच्च न्यायालयों में कम से कम दो याचिकाएं तो दायर की जा चुकी हैं। 1 जून को Supreme Court में याचिका दायर की गई थी, जिसमें कहा गया था कि जो प्रश्न पत्र है वो लीक हुआ था, यानी जो पेपर है वो लीक हुआ था, और इस आधार पर परीक्षा को फिर से आयोजित किया जाए। पिछले महीने की बात है। और यहाँ पर जो एक और याचिका पर सुनवाई करते हुए Supreme Court ने कहा था कि जो परिणामों के जो रिजल्ट है वो बाहर निकालने पर हम रोक नहीं लगा सकते, ये Supreme Court ने साफ मना कर दिया था। लगभग 24 लाख उम्मीदवारों ने 571 शहरों में 5 मई को आयोजित इस परीक्षा को दिया था। 14 जो है भारत के बाहर भी सेंटर थे। नवीनतम उपलब्ध जो आंकड़े हैं उनके अकॉर्डिंग देश भर में 700 से अधिक मेडिकल कॉलेजों में लगभग एक लाख आठ हजार नौ सौ चालीस चालीस जो एमबीबीएस सीटें हैं उनके ऊपर जो यहाँ पर एक तरीके से एंट्रेंस एग्जाम करवाया गया था। देखिए 24 लाख बच्चे आ रहे हैं, वो एग्जाम दे रहे हैं, सीट टोटल हमारे सामने एक लाख लगभग नौ हजार के आसपास ही है। NEET-UG 2024 इतना विवाद क्यों रहा? गुरुवार यानी NTA ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो परीक्षा से रिलेटेड सवाल थे उनसे पूछे गए थे, उन्होंने इसके ऊपर क्या किया, इन तमाम सवालों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो 67 का जो टॉपर्स है उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए कुल 67 जो है उन्होंने, अब मैं यहाँ पर दिखाऊं तो हाँ ये देखिए, अब देखेंगे ना तो रोल नंबर देखेंगे ना तो एक रोल नंबर आपको सीक्वेंस में लगभग सीक्वेंस में नजर आएंगे। दूसरा यहाँ पर जो है एक आप, अरे चल रहा है ना, हाँ यहाँ पर अगर आप नाम देखेंगे ना, नाम के बाद देखिए बाद का नाम लिखा होना जरूरी होता है, लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी आपको बाद का नाम नहीं लिख रहा, तो एक ये चीज भी कंट्रोवर्सी में निकल कर आ रही है। फिर यहाँ पर जिनके एक जो दो सौ, अ, सात सौ उन्नीस, सात सौ अठारह थे, वहां पर कहा जा रहा है कि उनका रैंक जो है वो बहुत ज्यादा अलग है, मतलब कि, अ, देखिए फर्स्ट रैंक किसका हो गया, 720 वाले का, 720 का 720 में से जिसके आए। 719 और 718 का रैंक जो है वो दो ना होकर बहुत दूर का एक तरीके से समझिए उनका रिजल्ट दिखा रहा है, मतलब रैंक दिखा रहा है। तो ये कैसे हो गया, क्लियर हुआ? एक मिनट वापिस, हाँ तो 67 में से जो यहाँ पर जो परीक्षार्थी हैं उन्होंने टॉप किया, ऑल इंडिया रैंक 1 हासिल किया। 2022 की अगर मैं बात करूं या फिर पिछले साल की अगर बात करूं, पिछले साल सिर्फ दो ही टॉपर थे, यानी कि 2023 में, 2023 में सिर्फ दो ही टॉपर थे। अरे दो टॉपर से इस बार जो है मान लो कंपटीशन ज्यादा हो गया, दो टॉपर से बढ़ के चार टॉपर हो गए, मान लो 10 टॉपर हो गए, यहाँ पर पहुंच कितने गए, 67 पहुंच गए भाई। सबसे बड़ा तो एक ये हमारे सामने कंट्रोवर्सी का इशू बन के आ रहा है। 2022 की अगर बात करें, 2022, 2021, 2020 या 2019 तक भी लें तो किसी में एक, किसी में तीन, किसी में एक, फिर किसी में एक, ऐसे टॉपर निकल कर आ रहे थे। लेकिन देखिए इस पिछले साल दो थे, जो है कि यहाँ पर 2021 के अंदर या 2021 के अंदर आपको तीन देखने को मिले थे, 2022 के अंदर एक देखने को मिला था। लेकिन हाँ हो सकते हैं एक, दो, तीन, चार, मैं कह सकता हूँ कि 10 तक हो सकते हैं, लेकिन ये 67 कैसे आ गए, इसके ऊपर भी जवाब दिया है इन्होंने। कहा देखिए जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस ने 6 जून को अपने एक जो एडिशन के अंदर, जो एडिशन था इनका 6 जून का, उन्होंने बताया कि 67 में से जो 44 जो कैंडिडेट थे, जो टॉपर थे, उन्होंने बेसिक फिजिक्स के सवाल का जवाब भी गलत दिया था, लेकिन फिर भी इन्हें ग्रेस मार्क्स दिए गए। क्यों दिए गए? क्योंकि एनसीईआरटी की जो क्लास 12 की जो टेक्स्ट बुक है उसमें पुराने संस्करण की गलती थी। वाह भाई वाह। NTA द्वारा 29 मई को एक जारी एक अंतरिम यानी कि प्रोविजनल, एक तरीके से समझो प्रोविजनल आंसर की रिलीज की गई थी 29 मई को, जो मतलब कि जैसे ये रिलीज की गई तो 13,000 स्टूडेंट्स ने क्या किया, यहां पर इस चुनौती, इस की को चुनौती दे दी, चैलेंज कर दिया। चैलेंज क्यों कर दिया? क्योंकि पाठ्य पुस्तक जो टेक्स्ट बुक में ऐसी जानकारी थी जो एक गलत उत्तर की तरफ इशारा करती थी। NTA ने, एक अधिकारी ने इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि इन छात्रों को दंडित नहीं करना सकते, मतलब कि जिन्होंने ये 2000 ये आपने जो क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ ली है जिसके अंदर कुछ गलती थी, लेकिन उस गलती को पढ़कर आपका आंसर नहीं बना क्योंकि आंसर दूसरा था। ये क्या कहना चाह रहे हैं NTA कि जो हमने आपसे सवाल पूछा था बेसिक फिजिक्स का, वो एक्चुअल में उसका आंसर तो दूसरा था, लेकिन आप जो बुक पढ़ के गए थे एनसीईआरटी की क्लास ट्वेल्व, उसमें आंसर दूसरा था। तो ये बुक की गलती है, आपकी गलती नहीं है, इसलिए आपको ग्रेस मार्क्स दिया जा रहा है। तो ये बात बोली NTA के एक अधिकारी ने इंडियन एक्सप्रेस को कि भाई जिन्होंने ये गलती कर दी हम छात्रों को थोड़ा ना दंडित कर सकते हैं, क्योंकि हम सभी उम्मीदवारों को ये जो NEET की तैयारी करते हैं उनको यही बोलते हैं कि आप एनसीईआरटी की जो बुक है उन्हीं का तो अध्ययन करिए, उन्हीं की दृढ़ अध्ययन करेंगे तभी आपको जो है ये एग्जाम क्रैक करने में हेल्प होगी। अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर NTA ने कहा कि 2024 में परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या 2023 में के मुकाबले काफी ज्यादा थी। ऑब्वियसली हमने नंबर भी देखा, ये 3 लाख बोल रहे हैं, 3 लाख से भी अधिक थी। उम्मीदवारों की जो संख्या में जो वृद्धि ऑब्वियसली स्वाभाविक रूप से इतने ज़्यादा उम्मीदवार आ गए तो एक हाई कट ऑफ तो वैसे ही जानी जानी थी। ओके, ऑब्वियसली ये तो हम एक्सेप्ट कर सकते हैं कि जितने ज़्यादा कैंडिडेट होंगे उतनी ही ज़्यादा कंपटीशन बढ़ेगा। इसमें क्या है कि NEET एग्जाम में एक मिनिमम एज तो डिसाइड है, लेकिन एक हाई एज डिसाइड नहीं कि भाई आप बाईस बीस साल के हो गए तब तक भर सकते हो, या आप तेईस साल के हो गए तब तक भर सकते हो, या तीस साल के हो गए तब तक, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जितने मर्जी बड़े हो जाओ, लेकिन आप एग्जाम देना चाहते हो तो बेशक दे सकते हो यहाँ पे। साथ ही NTA के जो अधिकारी हैं उनके अकॉर्डिंग 2024 के जो NEET एग्जाम जो है पिछले NEET एग्जाम की तुलना में आसान है। मतलब 2023 का टफ था, 2023 का जो है वो 2023 का टफ था, 2024 का इजी आया एज कंपेयर टू 2023 के। ये इन्होंने बोली एक तरीके से हाई कट ऑफ को इन्होंने एक टैकल करने की कोशिश की है यहाँ पे। फिर 2018-19 का ये अजीब मामला क्या है, देखिए दो सात सौ बीस नंबर का जो है एग्जाम होता है। 720 के एग्जाम में से क्या था, एक क्वेश्चन जो है वो 4 नंबर का होता है। अगर आपने क्वेश्चन ठीक कर दिया तो आपको 4 नंबर मिल जाएंगे। अगर आपने क्वेश्चन छोड़ दिया, मान लो सात सौ बीस क्वेश्चन, 720 नंबर का पेपर था, 720 नंबर के पेपर में से आपने एक एग्जाम छोड़ दिया तो 720 के एक एग्जाम छोड़ दिया तो इसमें से माइनस चार कर देता हूं, 716 बने, 716 ही तो बने भाई। आपको ने एक एग्जाम नहीं किया तो एग्जाम, एक एग्जाम के एक क्वेश्चन नहीं किया तो आपके साथ 716 बने। और मान लो चलो आपने वो क्वेश्चन भी कर दिया तो अब क्या होगा, 4 नंबर तो कटेंगे, वो गलत हो गया तो, तो 4 नंबर तो कटेंगे कटेंगे, साथ में एक नेगेटिव मार्क भी लेके चला जाएगा। तो वो क्या हो गया, घट के कितना, यानी 720 में से इस बार कितने घट जाएंगे, 5 घट जाएंगे, तो 715 बनेंगे। तो अगर 720 किसी के टॉपर के आ रहे हैं तो उसके बाद जो सेकंड टॉपर के नंबर कितने आ सकते हैं, 716 आ सकते हैं, फिर उसके नीचे भाई 715 हो सकते हैं। तो ये बात होगी हमारे सामने, 720 हो सकते हैं, 716 हो सकते हैं, 715 हो सकते हैं। ये कहीं पर भी गणित नहीं बन रहा है कि आप जो ये जो 718 और 719 दे रहे हो ये कैसे आए, इसका क्या मतलब बना। तो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर NTA ने भी इसका जवाब दिया। इन्होंने कहा कि देखिए 6 टॉपर सहित कुछ उम्मीदवारों की समय की हानि हुई थी और उस समय की हानि को लेकर हमने जो है इनको प्रतिपूरक एक तरीके से कंपनसेटरी मार्क्स दे दिए। भाई कैसे कंपनसेटरी मार्क्स दे दिए, कोई क्राइटेरिया फिक्स किया कि नहीं किया इनका। देखिए बहादुरगढ़ जो हरियाणा में, दिल्ली, छत्तीसगढ़ के कुछ केंद्रों में छात्रों ने शिकायत की कि उन्होंने अपने परीक्षण पूरा, मैंने जो एक तरीके से यह परीक्षण को क्या बोलते हैं यहाँ पर, they didn't get time allotted their test, मतलब परीक्षण वही हो गया, उनको जो टेस्ट पूरा करने के लिए जो समय दिया गया था वो समय नहीं मिला, उनको जितना समय देना चाहता वो नहीं मिला। पंजाब और हरियाणा, दिल्ली, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के, के अंदर क्या गया गया समक्ष जो है ये रिट याचिकाएं जो है दायर की गई थी जो इस समय को लेकर। NTA ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अनुसार ये बात बोली कि देखिए परीक्षा और शिक्षा के क्षेत्र में प्रतिष्ठित विशेषज्ञों से युक्त एक शिकायत निवारण समिति ने अधिकारियों की तथाकथित रिपोर्टों और संबंधित परीक्षा केंद्रों से सीसीटीवी फुटेज के आधार पर इन शिकायतों की जांच की। NTA ने जांच करवाई कि जो बच्चे बोल रहे हैं कि वो सही है या गलत, क्या उनको टाइम जो दिया गया था उनको मिला कि नहीं मिला। तो उन्होंने जब जांच कराई और इस चीज़ को पाया कि भाई साहब वो टाइम जो है उनको कम मिला, इसलिए उनकी टाइम की हानि हो गई, जो इसमें परीक्षा समय की हानि का पता लगाया गया और ऐसे उम्मीदवारों को उनके उत्तर देने की जो क्षमता थी, खोए हुए समय के आधार पर उन्हें अंकों के साथ मुआवजा दिया गया। मतलब ऑब्वियसली आपको टाइम नहीं मिला, आपको टाइम नहीं मिला तो आप क्या करिए, चलिए कोई बात नहीं, आपको हम ग्रेस मार्क दे देंगे, आपको थोड़ा नंबर हम दे देंगे। जैसा कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा स्थापित तंत्र सूत्र के अनुसार दिनांक तेरह छह दो हजार अठारह के अपने फैसले में बताया गया था, अपने इस रिलीज के अकॉर्डिंग जो NTA उन्होंने बताया कि पंद्रह उम्मीदवारों को मुआवजा दिया गया और ऐसे उम्मीदवारों के संशोधित अंक 20 से लेकर 720 तक भिन्न भिन्न है, मतलब किसी के कुछ हो रहे, किसी के चाहे। ऐसे ही दो उम्मीदवारों के अंक जो है एक तरीके से 718 और 719 भी देखने को मिले। ये NTA ने अपनी बात बोल दी कि भाई इन बच्चों को टाइम का नुकसान हुआ, टाइम का नुकसान हुआ तो हमने उनको कंपनसेटरी मार्क्स दे दिए। मार्क्स देने के बाद कुछ बच्चे ऐसे निकल कर आए, दो ही बच्चे निकल कर आए सामने, जिसमें एक के 718 बने और एक के 719 बने। ये बात होगी। ये एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही थी कि हिंदी मीडियम का पेपर जो वो अंग्रेजी में आने आ, आने पर छात्रों को बहुत ज़्यादा मायूसी हुई। ये पेपर लेकर भी बाहर आ गए थे, इसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम पेपर, एक तो आता है Paper leak और गलत पेपर, ये दो चीज़ें हैं यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। देखिए ऐसे भी आरोप लगाए गए थे जो प्रश्न पत्र जो है वो पटना में जो लीक हुआ था, अब इसको लेकर क्या है कि पटना को अपने क्या किया था, जो पटना पुलिस थे उन्होंने बहुत तुरंत कार्रवाई की थी इस चीज़ के ऊपर। नीट क्वेश्चन और आंसर जो है वो 20 एस्पिरेंट से जो उम्मीदवार थे उनसे जो तैयारी करने वाले जो बच्चे थे उनके एक दिन एग्जाम होने से पहले उनसे मतलब जब्त कर लिए थे। ये बात पटना पुलिस ने खुद ये चीज़ें बोली हैं। अब इसके बाद क्या हुआ कि बिहार पुलिस की जो एक इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट है उन्होंने क्या किया, इस मामले में गिरफ्तार किए गए संगठित गिरोह के ऐसे सदस्यों से प्रवेश पत्र, पोस्ट डेटेड चेक, प्रमाण पत्र इनसे जब्त किया। हालांकि गहन जांच जारी है, लेकिन विशेष जांच दल ने कहा है कि अब तक जो जो भी सबूत उन्होंने मिले हैं वो इस पर कहीं पर भी आ, मतलब इशारा नहीं करते कि Paper leak हुआ है, ऐसे पर्याप्त सबूत हमारे पास नहीं आए। ये बात खुद पुलिस ने बोली। NTA ने Paper leak के किसी भी मामले को ऑब्वियसली उन्होंने इनकार ही करना था, वो इन्होंने कर दिया। और उन्होंने कहा कि ये जो खिलाफ जो याचिकाएं दायर हुई हैं, हम ऑब्वियसली इनके साथ जो है वो जो भी जांच कर रहे हैं, जांचकर्ता जो है, इनके साथ हम इन्वेस्टिगेशन जो है हम इनका पूरा साथ देंगे। हालांकि NTA ने पुष्टि की है कि सवाई माधोपुर राजस्थान के अंदर क्या हुआ, जो हिंदी मीडियम के छात्र थे उनको गलती से अंग्रेजी मीडियम के जो प्रश्न पत्र दे दिए गए थे और परीक्षार्थी क्या करते थे, इस प्रश्न पत्र को लेकर साथ ही बाहर आ गए थे परीक्षा हॉल में, जिसमें भाई ये बताई गई थी, ऑब्वियसली वो बाहर ही आएंगे, इंग्लिश मीडियम का पेपर दे रहे हो, हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, तो वो उनके साथ जो चीज़ें हुई तो उसको लेकर वो जब वो बाहर हॉल में आए तो उन्होंने ये बातें अपने ऊपर आप बीती सबको ये बताई। अब ये हो गया हमारे सामने। अब एक आती है कि आप 14 जून को लाने वाले थे रिजल्ट, 4 जून को क्यों लेकर आए? NTA ने इसके ऊपर भी सवा, अपनी सफाई देते हुए कहा, देखिए इसके अभी परीक्षाओं के परिणाम, देखिए आपने कहा कि हमने 4 जून को क्यों दे दिया, तो ये कहते हैं कि जो हमने प्रोविजनल की आपको दी, ऑब्वियसली जब की आएगी तो बच्चे जो हैं उसके ऊपर अपने एक होता है ना कि मुझे ये नंबर कम क्यों दिया, ये क्वेश्चन गलत है, तो उसके ऊपर क्या करेंगे वो आ, अपना, या क्या यहाँ पर हिंदी थोड़ी सी टफ हो जाती है यार, declare at earliest on the competition of the necessary check in the result processing post the answer key challenge. भाई चैलेंज किया जाएगा कि ये चीज़ गलत है। फिर यहाँ पर क्या होगा, और NEET-UG 2024 के परिणामों को स्थापित प्रक्रिया के अनुसार संसा-, संसाधित किया गया। ये थोड़ी सी हिंदी देखो, हिंदी थोड़ी इसलिए गलत होगी क्योंकि सीधा उठा के मैंने कॉपी पेस्ट किया है, ऐसा कुछ नहीं यहाँ पर, ठीक है, मैंने नहीं लिखा है। ये जो है द इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ये आर्टिकल आया हुआ था, उस आर्टिकल को मैंने टाइप किया, टाइप करने के बाद सीधा मैंने गूगल ट्रांसलेट के अंदर जैसे जैसे ट्रांसलेट हुआ वहाँ यहाँ रख दिया, तो कुछ एक हिंदी यहाँ पर गलत हो सकती है, तभी तो मुझे हिंदी में यहाँ पर दिक्कत हो रही है क्योंकि ये सही से लिखी नहीं आ रही, समझ नहीं आ रही मेरे को। ओके, तो NTA ने बताया कि देखिए वो क्या करते हैं, 30 दिन के भीतर 23 लाख उम्मीदवारों का परिणाम उन्होंने घोषित करने में कामयाब रहा है। जेईई मेंस का 2024 का जो सेशन 1 था उसमें को परिणाम उसने 11 दिन के अंदर घोषित कर दिया, और सेशन 2 जिसके अंदर सेशन 1 भी शामिल था उसका उसने 15 दिन के अंदर घोषित कर दिया था। अब हाई कट ऑफ का सवाल क्या उठा, हाई कट ऑफ के ऊपर तो उन्होंने देखिए साफ बोला है कि ऑब्वियसली हाई कट ऑफ इसलिए आया है क्योंकि उम्मीदवारों की संख्या ज़्यादा हो गई है। पहले कितने हुआ करते थे, आज की डेट में 24 लाख हो गए हैं, तो 24 लाख हो गए हैं तो जैसे कंपटीशन आगे बढ़ रहा है, ऑब्वियसली एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, कंपटीशन तो आगे बढ़ेगा ही। जो बच्चे जो है अपना स्टैंडर्ड हाई करेंगे, स्टैंडर्ड हाई जैसे ही करेंगे वो जो है कट ऑफ को और ज़्यादा ऊपर लेके चले जाएंगे। जैसा 2022 में इन्होंने बोला कि उम्मीदवारों की जो 720 जो नंबर थे उनका अगर औसत निकालें तो 259 बनता है। जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है, जो इनके लिए आ, पास होने के लिए जितना चाहिए होता है वो ये था। लेकिन आ, 2024 में ये जो अंक एक सौ चौंसठ ऊपर चला गया, एक सौ चौंसठ ऊपर अंक कैसे चला गया, जा पहुंची कट ऑफ 323.55 पर। साथ ही NTA के अनुसार इस वर्ष रिकॉर्ड जो है 23.81 छात्रों ने NEET-UG का पेपर जो है यानी रजिस्ट्रेशन करवाया था। पिछले साल की जो था वो 20.87 लाख थे, जो कट ऑफ को ऊपर बढ़ाने में एक तरीके से ये योगदान रहा है। आज की जो एक तरीके से समझो कि करंट विषय है या करंट जो चीज़ है कि Supreme Court में ये जीत जा चुकी है, ये एक तरीके से ताज़ा khabar समझ लो अब इसको।
Supreme Court ने डिमांड किया है आंसर का NTA से कि आप इसके ऊपर हमें जवाब दीजिए, क्योंकि इतने ज़्यादा लोग जो हैं या बच्चे जो हैं परेशान हैं, उनके इतने ज़्यादा रिस्पॉन्स आ रहे हैं, वो इसको स्कैम के तरीके से देख रहे हैं। जो एक पवित्रता थी NEET को लेकर, जो एग्ज़ाम को लेकर इतनी पवित्रता थी, आपने उसको कहीं ना कहीं भंग किया, आपको उसका जवाब देना होगा, क्यों इसे कैंसिल ना किया जाए। तो ये Supreme Court ने आंसर मांगा है। देखिए आने वाले टाइम में अब Supreme Court इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करता है, क्या उसका डिसीजन रहता है, वो डेफिनेटली हम डिस्कस करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो समझ में आई तो ऑब्वियसली मुझे कैसे बता सकते हैं, लाइक करके। आपके कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप कमेंट में अपने डाउट भी लिख सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आया तो ऑब्वियसली सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव के साथ। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video.